Hello students, welcome to IFAS. इस सेशन में हम बात करने वाले हैं RPSC 2024 assistant professor exam में इंटरव्यू तक आप कैसे पहुँचे। मैंने देखिएगा कि इस सेशन में मैं दो सब्जेक्ट्स की बात करने वाला हूं और उन दो सब्जेक्ट्स को लेकर थोड़ा सा फोकस की हम बातें करेंगे। किस तरीके से बॉटनी के स्टूडेंट्स, हालांकि काफ़ी पहले भी मैंने सेशन जो स्ट्रेटजी है उनमें बात कर चुके हैं हम, और ज़ूलॉजी के स्टूडेंट्स को लेकर भी थोड़ा सा हम जिक्र कर चुके हैं। आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन लिस्ट में वीडियो अवेलेबल है कि क्या स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, किस तरीके से आप इंटरव्यू तक इस एग्ज़ाम में जाएंगे। थोड़ा सा मैं आपको बताने की यहाँ प्लानिंग बताता हूँ, क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है। हमें ये पता होना चाहिए कि हमारी असिस्टेंट प्रोफेसर एग्ज़ाम में, खासकर RPSC, RPSC assistant professor exam में आप देखिएगा, और खासकर मैं दो सब्जेक्ट्स पर फोकस करना चाहूँगा, बॉटनी पर फोकस करना चाहूँगा और जूलॉजी पर फोकस करना चाहूँगा। इन दोनों ही सब्जेक्ट्स में देखिएगा तो बहुत ही काफ़ी ज़्यादा सिमिलरिटीज़ आपको देखने को मिलेगी। और एक थोड़ा सा मैं क्राइटेरिया क्राइटेरिया फिक्स कर देता हूँ कि हमारे पास अभी तक हम पार्ट थर्ड की एग्ज़ाम दे चुके हैं, जो पूरी तरीके से क्या था, जनरल स्टडीज़ को लेकर था, general studies of Rajasthan, of Rajasthan, Rajasthan का सामान्य ज्ञान इसमें इंक्लूड किया गया था। ये पेपर हो चुका है। अब हम बातें करेंगे, हमारे पास अपॉर्चुनिटी है पार्ट फर्स्ट को लेकर, हमारे पास अपॉर्चुनिटी है पार्ट सेकंड को लेकर, है ना। पार्ट फर्स्ट और सेकंड आपके ज़ूलॉजी और बॉटनी सब्जेक्ट करेंगे, और फिर आपके पास क्या होगा, इंटरव्यू होगा, फिर इंटरव्यू होगा, और इंटरव्यू के बाद आपके पास फाइनल सिलेक्शन क्राइटेरिया होगा। तो ये जो कट ऑफ है, इस कट ऑफ तक आने के लिए आपको क्या-क्या जतन करने हैं, थोड़ा सा देखिएगा, कुछ सटीक बातें मैं बताता हूं जिनको आप बिल्कुल फॉलो कीजिएगा। आप इंटरव्यू तक कैसे पहुंचे, यहां तक की बात मैं बता चुका हूं, बताऊंगा आपको। सिलेक्शन की बातें भी हम अगले सेशन में करेंगे। मान लीजिए अगर मैं प्रीवियस ईयर कट ऑफ्स की बात करूं, तो अगर मैं बॉटनी सब्जेक्ट की बात करूं तो पिछली साल ये कट ऑफ थी लगभग 135 से लेकर 150 के बीच में। सारे सब्जेक्ट्स की बात कर रहा हूँ मैं, आप किसी भी कैटेगरी की बात कर रहे हो, सब कैटेगरीज को मोर और लेस इसके बीच में, मतलब आपको 145, 130 के आसपास था। ऐसे ही अगर मैं ज़ूलॉजी को की बात करूं तो ज़ूलॉजी का रिलेटिवली कम मान लेते हैं, वहाँ कट ऑफ थी जो समहाउ अराउंड थी 125 से लेकर 135 को के बीच में, या 120 कर देता हूँ मैं, है ना, कुछ एक कैटेगरीज में 120 के आसपास क्या थी, कट ऑफ थी। अब आपको किस रेंज में पहुंचना है, ज़ूलॉजी में रेंज में पहुंचना है 120 से 135 को लेकर। ये मैं मान के चल रहा हूं कि इस बार number of vacancies comparatively double है। उसका फायदा ये हो सकता है कि जो कट ऑफ है वो आपको मोर और लेस इसी रेंज में देखने को मिल जाए। बॉटनी का कट ऑफ रिलेटिवली हाई रहता है, डेफिनेटली बॉटनी के students as compare to zoological students ज़्यादा रहते हैं, जिस वजह से जूलॉजी बॉटनी का जो कट ऑफ है वो थोड़ा सा जूलॉजी से ज़्यादा रहेगा। अब इंटरव्यू के मार्क्स कितने रहते हैं, 12% ऑफ टोटल, मतलब टोटल से 24 मार्क्स का आपको इंटरव्यू रहता है, इंटरव्यू रहता है। और अगर मैं इंटरव्यू में भी एक सामान्य रेंज मान लूं तो ये सामान्य रेंज होती है 8 से 16 के बीच। मान के चलिए कि आपका इंटरव्यू खराब से खराब हुआ है, अच्छा नहीं हुआ, आपका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा, एटलीस्ट आप मान के चलिए कि आपके मार्क्स 8 या 8 के आसपास देखने को मिल जाएंगे। ऑन एन एवरेज हुआ है तो ये 12-15 तक देखने को मिल सकता है, और बहुत ही अच्छा हुआ है तो वो रेंज हम 20 तक टच कर लेते हैं। कई कई केस में, एक्सेप्शन केस में 20 से ज़्यादा मार्क्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। लेकिन मैं मान के चल रहा हूँ कि ये जो रेंज है 25 मार्क की, वो एक एवरेज स्टूडेंट के लिए क्या रहती है, 8 टू 16 मार्क्स। अब ये कब काम करेगी, इसकी सबसे पीछे की वजह, सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है जो मैं नहीं कह सकता, मैं लॉजिकली नहीं कह सकता, ये आप पे सबके ऊपर लागू होती है कि मैं मान के चल रहा हूं कि पार्ट थर्ड में भी जो बॉटनी और जूलॉजी के स्टूडेंट्स हैं उनके मार्क्स मोर और लेस, जहां तक मैंने रिव्यू किया है, मेजॉरिटी 90%, 90% स्टूडेंट्स के नंबर 15 से 25 के बीच में है। ठीक है, मैं ऑन एन एवरेज बता रहा हूं, अब तक जितना एनालिसिस किया है मैंने। बहुत स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिनके 25 मार्क्स के ऊपर भी है, बहुत कम स्टूडेंट्स हैं। ऐसे स्टूडेंट्स भी हैं जिनके मार्क्स 15 से कम, लेकिन ये ऑन एन एवरेज है। लिमिट मैं आपको रख रहा हूं, तो आप इस लिमिट में अपने आप को एडजस्ट करते जाइएगा।
मान लीजिए एक स्टूडेंट मेरे पास है, दो कंडीशन मैं आपको बताऊंगा। मान लीजिए कोई स्टूडेंट ए है जिसने ऑब्टेन की है पार्ट थ्री में 15 मार्क्स और उसको बॉटनी की जो कट ऑफ है पहुंचने के लिए 135 मार्क्स चाहिए, मिनिमम लेवल की बात कर लेते हैं, और जूलॉजी की कितनी चाहिए, 120 मार्क्स चाहिए। अब लेग कितना रहा, अगर मैं इंटरव्यू को एक्सक्लूड कर देता हूं, चलो मैं मिनिमम लिमिट इसमें से निकाल देता हूं, 135 में से 8 निकालूंगा तो मोर और लेस 125 में मान लेता हूं बॉटनी के केस में, और 128 में से 112 मान लेता हूं मैं जूलॉजी के केस में, कि आपके पास बॉटनी में 125 मार्क्स आने ज़रूरी है और जूलॉजी में 112 मार्क्स आने ज़रूरी है आपको इंटरव्यू तक पहुंचने के लिए। अब सिर्फ बॉटनी जूलॉजी में नहीं, बॉटनी और पार्ट थर्ड को मिलाकर, इसका मतलब ये 15 मार्क्स को निकाल लेता हूं, तो 125 में से 15 मार्क्स अगर निकालूं मैं तो 125 में से 15 निकालूंगा तो ये बजाएगा 1110 as in case of botany, और अगर 1112 में से 15 निकालूं तो ये आता है लगभग 98 in case of zoology, in case of zoology. तो मान के चल रहा हूं मेरे पास एक ऐसा स्टूडेंट्स है जिनके जिसके पार्ट थर्ड में 15 मार्क्स बन रहे हैं और मान के ये चल रहा हूं कि इंटरव्यू में उसके मार्क्स 8 है, तो उस केस में एक बॉटनी स्टूडेंट्स को पार्ट वन में 110 मार्क्स लाने जरूरी है। मतलब मैं डिवाइड भी कर दूं तो 55 7 आउट ऑफ 75, 55 70 आउट ऑफ 75। ये किस बात की बात हुई, ये एक ऐसा बॉटनी का स्टूडेंट्स जिसका लोअर कैटेगरी मान लो आप, जो S C S T O B C से साथ रिलेट हो सकता है। वहीं अगर यही कट ऑफ में यही नीड मैं अगर जूलॉजी के स्टूडेंट्स की बात करूं तो 98 में से आप क्या करो 50 निकालो, तो 50 निकालेंगे तो हमारे पास, अच्छा 98 को डिवाइड कर दो, डिवाइड बाय 2 से, तो 45 45 कर दूं मैं, चलो 44 कर दो, 44 75 44 75, दो पेपर है, पार्ट फर्स्ट में 75 75 मार्क के हैं। इसका मतलब एक ऐसा स्टूडेंट्स जिसके थर्ड पेपर में 15 मार्क बन रहे हैं और बॉटनी में अगर उसको कट ऑफ तक पहुंचना है तो उसको 110 मार्क लाने जरूरी है दोनों पेपर्स में, मोर और लेस 55 55 मार्क्स आपके लाने जरूरी है। और वही स्टूडेंट्स अगर जूलॉजी में है, जो हो सकता है एस सी एस टी से हो, पीडब्ल्यू से हो, वुमेन से हो, उनके लिए ये लोवेस्ट रहता है, कम से कम इतने मार्क लाने आपको जरूरी है।
अगर मैं एक बी स्टूडेंट्स को एक बी स्टूडेंट को लेता हूं जिसको मान के चल रहा हूं कि वो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में हो, या फिर जनरल की बात कर, जनरल स्टूडेंट्स की बात कर लेता हूं, तो और लेट सपोज कि उनके मार्क्स 25 है, 25 मार्क्स कहाँ आ रहे हैं उनके, पार्ट थर्ड में बन रहे हैं, पार्ट थर्ड में 25 बन रहे हैं, बॉटनी में उसको 125 चाहिए कट ऑफ तक पहुंचने के लिए, 16 मार्क्स वो इंटरव्यू में ला रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 150 में से, अगर मैं यही कर लेता हूं इसको लेखा जोखा, 150 में से 16 निकालूं तो 134 उसको मार्क लाने जरूरी है बॉटनी में से, बॉटनी फर्स्ट पार्ट फर्स्ट में से, पार्ट सेकंड में से और पार्ट थर्ड में से। ऐसे ही वन जूलॉजी के लिए देखोगे तो 135 में से आप 25 निकाल लीजिए, तो ये लगभग आ जाएगा हमारे पास 110। 110 किस केस में, जब मैं जूलॉजी की बात करूं, 25 इसमें से निकाल लीजिएगा तो ये 124 करो इसको, चलो 125 कर देता हूँ, मोर और लेस 125। तो 125 आपको बॉटनी का स्टूडेंट जो जनरल कैटेगरी से है और उसको पीक, जो पीक मैं बता रहा हूँ 150 बता रहा हूँ, वहां तक पहुंचना है तो पार्ट फर्स्ट, पार्ट सेकंड और पार्ट थर्ड मिलाकर इनको मार्क्स कितने लाने हैं, 25 लाने हैं। और जूलॉजी के स्टूडेंट को कितने लाने हैं, 100 लाने हैं। अगर मैं उस जनरल स्टूडेंट जिसने पार्ट थर्ड में 25 मार्क्स एटलीस्ट किए हैं, तो उस स्टूडेंट के लिए पार्ट फर्स्ट में बॉटनी में लाने मार्क्स कितने जरूरी है। अब 125 में से 25 निकाल दो, 25 निकाल देंगे तो बॉटनी स्टूडेंट्स को लिए यहाँ कितने चाहिए, 100 मार्क्स, है ना। मैं देखो दोनों ही क्राइटेरिया थोड़े चेंज है, मैंने यहाँ किसका मार्क्स बढ़ा दिए हैं, पार्ट थर्ड के, तो चीजें रिलेवेंट हो सकती है, ध्यान रखिएगा कि हो सकता है कि जनरल वाले कैंडिडेट के 15 मार्क है तो फिर जन, वो फिर 100 मार्क से काम नहीं चलेगा, उसको वन वन टेन लाना पड़ेगा। जूलॉजी के केस में आप ऐसा कर सकते हैं कि 125 में से निकाल दो तो कितने आ जाएंगे, लगभग 85 जूलॉजी का हो जाएगा। लेकिन ये कब होगा, ये कब होगा, जब आपके पास पार्ट थर्ड में एटलीस्ट कितने आने जरूरी है, 25, और इंटरव्यू में एटलीस्ट कितने आने जरूरी है, 16 आने जरूरी है। तो ये कैलकुलेशन आप कैसे भी कर सकते हो। बॉटनी के लिए हो सकता है कि आपको 50 डिवाइडेड, अगर मैं इसी क्राइटेरिया को लेकर चलूँ तो इतने मार्क्स लाने जरूरी है, और जूलॉजी के केस में आप देखोगे तो लगभग 42 या 43 कर लो, 43 डिवाइडेड बाई 43 मार्क्स लाने ज़रूरी है एक जनरल कैंडिडेट को। तो ये जो एनालिसिस मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप इंटरव्यू में पहुंच सकते हो, ये कितनी बातों पर डिपेंड करेगा कि आपके मार्क्स कितने मिलेंगे। लेकिन मैं अगर इंटरव्यू कॉलम को हटा दूं, मान के चलो कि आपका इंटरव्यू खराब हुआ है तो आप आठ से जोड़ोगे अपने मार्क्स को, और ज़्यादा जुड़े हो तो आप सोलह से क्या कर सकते हो, इसको जोड़ सकते हो। और उस केस में कैलकुलेशन कैसे हो सकती है, ये सब कुछ आपकी स्क्रीन पर है। ये इस बात पर डिवाइड करेगा कि आप किस कैटेगरी से हैं, ये इस बात पर भी डिवाइड करेगा कि आपका पार्ट थर्ड पेपर कैसा हुआ है, ये इस बात पर भी डिपेंड करेगा कि आप इंटरव्यू में कैसा परफॉर्म करोगे। अगर ऐसा है तो आपकी रैंक पक्की है। ठीक है, तो इन डेटा को जिसे कैलकुलेशन मैंने बताई उसी हिसाब से इन कैलकुलेशन को क्या कीजिएगा, अपने रिजल्ट के हिसाब से चेक कीजिएगा। आपको शॉर्ट शॉर्ट सिलेक्शन की गारंटी मैं देता हूं। तो अगर इतनी बातें समझ में आई तो आप RPSC का असिस्टेंट प्रोफेसर का रिकॉर्डेड कोर्स और टेस्ट सीरीज अभी भी ले सकते हैं। राइट, थर्टी परसेंट ऑफर अवेलेबल है वेबसाइट पर। और कुछ और वैल्यूबल रिसोर्सेज आपको RPSC एस्पिरेंट्स के लिए हमारी जो वेबसाइट है वहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। एग्जाम के बारे में सब कुछ है, सिलेबस है, प्रीवियस वर्क क्वेश्चन क्या है, पेपर एनालिसिस क्या है, कट ऑफ क्या रही है, ये सब कुछ भी आपको IFAS वेबसाइट पर मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ ये जो एनालिसिस है इससे आपको मदद मिलेगी आपके रिजल्ट तक पहुँचने के लिए, इंटरव्यू तक पहुँचने के लिए, मैं तो कहता हूँ फाइनल रिजल्ट तक पहुँचने के लिए। Best wishes.